नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम बात करने वाले हैं film TheGoatLife film की। मलयालम सिनेमा स्टार PrithvirajSukumaran की फिल्म TheGoatLife सत्य घटना पर आधारित है। मलयालम साहित्य की दुनिया में सबसे लोकप्रिय और सबसे ज़्यादा बिकने वाले Benyamin के लिखे उपन्यास Aadujeevitham की कहानी को पर्दे पर फिल्म के निर-, फिल्म के निर्देशक Blessy ने उतारा है। मूल रूप से मलयालम में बनी यह फिल्म मलयालम के अलावा हिंदी, तमिल, तेलुगु और कन्नड़ में सिनेमाघरों में रिलीज हुई है। फिल्म की कहानी एक मलयाली अप्रवासी मजदूर की है जो कमाने के लिए सऊदी अरब जाता है और वहाँ फंस जाता है। PrithvirajSukumaran की, की अगली महीने ईद पर बड़े मियाँ छोटे मियाँ रिलीज हो जा, होने जा रही है। इस फिल्म से पहले उनके करियर का यह फिल्म ज़बरदस्त Trailer है। वैसे भी PrithvirajSukumaran इस फिल्म से पहले हिंदी पट्टी के दर्शकों के बीच रानी मुखर्जी के साथ फिल्म अय्या, औरंगजेब और नाम सवाना जैसी फिल्मों में नजर आ चुके हैं। पिछले साल रिलीज फिल्म सालार पार्ट वन में भी उनके काम को काफ़ी सराहा गया। फिल्म की कहानी, अ, की शुरुआत नजीब मोहम्मद से होती है, जो अपने गांव में ही नदी से रेत निकालकर अपने परिवार का पालन पोषण करता है। आम इंसान की तरह उसके भी कुछ अरमान और सपने हैं। वो सोचता है कि कम से कम इतने पैसे कमा लें कि अपनी पत्नी, आने वाले बच्चे और अपनी माँ को खुश रख सके। लेकिन गांव में मजबूरी करके, अ, मजदूरी करके यह संभव नहीं कि वह अपने परिवार को खुश रख सके। तभी उसके दोस्त सऊदी अरब जाने की सलाह लेते हैं। अ, नजीब सोचता है कि वह तो सिर्फ पाँचवीं तक ही पढ़ा है, वहाँ जाकर क्या करेगा। दोस्त समझाते हैं कि वहाँ भी जाकर मजदूरी ही तो करनी है। नजीब अपना घर गिरवी रखकर टिकट और वीज़ा के लिए पैसे का इंतजार करता है और सऊदी अरब पहुँच जाता है। लेकिन एयरपोर्ट पर ही गलत आदमी के हाथ लग जाता है और ऐसी जगह पहुंच जाता है जहां से वापस आने की कोई उम्मीद नहीं बचती। नजीब यह मान चुका है कि अब जीवन में वह कभी भी इस, अ, उस दलदल से नहीं निकल पाएगा। यह फिल्म खाड़ी देशों में काम करने वाले अप्रवासी मजदूरों की पीड़ा और उनकी व्यथा को ऐसे चित्रित करती है कि फिल्म देखने के बाद रोंगटे खड़े हो जाते हैं। किस तरह से अप्रवासी मजदूर के साथ जानवरों से भी बदतर सलूक किया जाता है, बस, अ, वह इस फिल्म को देखने के बाद समझ में आता है। इस फिल्म में नजीब, अ, मोहम्मद के साथ भी यही होता है। नजीब को रातों रात रेगिस्तान में भेड़ बकरियों और ऊँटों के बीच छोड़ दिया जाता है। वह गुलाम बनकर भेड़ बकरियों की तरह ज़िंदगी जीने पर मजबूर हो जाता है, क्योंकि वहाँ से वापस आने का कोई रास्ता नहीं। फिर किस तरह से तीन साल तक वहाँ रहने के बाद नजीब वहाँ से निकलने में सफल होता है और उसे रास्ते में किन-किन कठिनाइयों से, अ, मुसीबतों से गुजरना पड़ता है, इसी के साथ फिल्म की कहानी आगे बढ़ती है। इस फिल्म में नजीब के किरदार के माध्यम से अप्रवासी मजदूरों के दर्द और उनकी व्यथा को ऐसे व्यक्त किया गया है जो अपने देश वापस आने की उम्मीद छोड़ छोड़कर मौत के इंतजार में बैठे हैं। इस फिल्म में PrithvirajSukumaran ने अभिनय नहीं किया है, बल्कि नजीब मोहम्मद के किरदार को जिया है। इस किरदार को निभाने के लिए वह जिस कार्य परिवर्तन के दौरान से गुजरे हैं वह किसी भी अभिनेता के लिए आसान नहीं है। अपनी भूमिका के लिए पृथ्वीराज का काया परिवर्तन वास्तव में सराहनीय है। चरित्र के प्रति उनके समर्पण और भूमिका को प्रामाणिक रूप से चित्रित करने के लिए उनके द्वारा किए गए शारीरिक परिवर्तन की जितनी भी सराहना की जाए कम है।
फिल्म की कहानी सिर्फ बस इतनी है कि एक भारतीय मजदूर सऊदी अरब में जाकर फंस जाता है और वहां से बाहर कैसे निकलता है। सिर्फ इतनी सी कहानी को फिल्म के निर्देशक Blessy ने पटकथा से इतनी सशक्त बना दिया बना दिया है कि स्क्रीन से नज़र नहीं हटती। फिल्म के एक एक सीक्वेंस को Blessy ने बहुत ही खूबसूरती के साथ सजाया है। फिल्म की पूरी कहानी PrithvirajSukumaran के किरदार नजीब मोहम्मद के ही इर्द गिर्द घूमती है। फिल्म में PrithvirajSukumaran की पत्नी सानू का किरदार AmalaPaul ने निभाया है। फिल्म में भले ही उनकी छोटी सी भूमिका है, लेकिन छोटी सी भी भूमिका वह अच्छा खासा प्रभाव छोड़ती है। जम JimmyJeanLouis ने PrithvirajSukumaran के दोस्त इब्राहिम खादिरी की भूमिका निभाई है, जो उनकी भागने में मदद करता है। JimmyJeanLouis के अलावा काफिल की भूमिका में तालिब अल बसलू, जैसर जैसर की भूमिका में Rik Aby का अभिनय उम्दा रहा है। इस फिल्म के एक और सबसे बड़ी खासियत इसकी सिनेमाटोग्राफी है। सुनील के एस के सिनेमाटोग्राफी बहुत ही कमाल की है। चाहे वह नदी में PrithvirajSukumaran और AmalaPaul के बीच रोमांटिक दृश्य हो या फिर दूर दूर तक फैले रेगिस्तान के दृश्य हो, फिल्म के हर एक सीन को बहुत ही खूबसूरती के साथ पेश किया है। एस Sreekar Prasad का संपादन बीच बीच में थोड़ा सा सुस्त है, लेकिन PrithvirajSukumaran ने अपने अभिनय से ऐसा प्रभावी बना दिया है कि उस तरफ ध्यान नहीं जाता। एक और रहमान का संगीत कर्णप्रिय है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।